Why carbon monoxide is polar, जबकि carbon dioxide अगर ली जाए तो वो है जी non-polar. तो ये आपके पास क्वेश्चन फिर दोबारा से रिपीट करते हैं कि एक ही आपके पास एलिमेंट है और उसके ऑक्साइड है। जैसे मिसाल के तौर पर पीरियोडिक टेबल में जो हम चल रहे हैं वो फिलहाल इस carbon की बात करें और इस carbon के दो किस्म के ऑक्साइड्स हैं, यानी पहला ऑक्साइड तो वही जो हमने लिखा carbon monoxide और दूसरा carbon dioxide, और दोनों ऑक्साइड एक दूसरे से थोड़े मुख्तलिफ हैं, इवन के उनकी polarity ही चेंज है। तो ये चेंज polarity जो है वो क्यों है, ये हमारा क्वेश्चन है। इसका आंसर बड़ा सादा सा है। आंसर कुछ यूँ है, carbon monoxide जो है वो क्या है जी, डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल। जबकि कंपैरिजन करते हैं तो carbon dioxide जो है वो क्या है, ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल। तो carbon monoxide और carbon dioxide में एक छोटा सा डिफरेंस आपको यहाँ नज़र आता है। वैसे इसके मॉलिक्यूल को देख के ये बात समझ में आ जाती है। अच्छा, आगे चलते हैं मज़ीद और हम देखते हैं कि carbon के साथ ये जो ऑक्सीजन है जुड़ रहा है, ये किस तरह से जुड़ रहा है। अगर हम carbon monoxide को देखें तो आपको ये एक मॉलिक्यूल नज़र आ रहा है। इस मॉलिक्यूल में आप तीन बॉन्ड देख सकते हो। अगर हम इशारा करें तो आपको नज़र आएगा कि यहाँ पर एक बॉन्ड है जिसको हम मान लेते हैं कि ये एक कोवलेंट बॉन्ड है, यहाँ पर दूसरा बॉन्ड भी है that is also a covalent bond, लेकिन जो थर्ड आपको नज़र आ रहा है जो उसके साथ एक एरो भी लगा है बाकायदा तौर पर, ये एरो क्या शो करता है? ये समझाता है कि ये बॉन्ड कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड है। और चूंकि एरो की पोजीशन carbon की तरफ है तो आप ये कहेंगे कि carbon ने कुछ लिया है, यानी ये एक्सेप्टर है, और ऑक्सीजन ने कुछ दिया है, यानी ये डोनर है। तो जो डोनर होता है आमतौर पर उस पर चार्ज आता है पॉजिटिव, ठीक है, और जो एक्सेप्टर होता है इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर एक्चुअली, तो चार्ज आता है वहाँ पर नेगेटिव, ठीक है। फिलहाल ऊपर हमने पॉजिटिव, पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव भी शो किए हुए हैं। तो carbon monoxide का एक सिंपल सा स्ट्रक्चर आपको दिखाया गया जिसमें ये बता दिया गया कि, कि भाई कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बनने की वजह से ऐसा हुआ है। कुछ बच्चे जो एंट्री टेस्ट की तैयारी करते हैं उसके लिए मैं आप कुछ यहाँ पर थोड़ा सा डीपली बात समझा देता हूँ carbon monoxide के बारे में। सबसे पहले आपको बताना चाहिए कि carbon की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो कैसे होती है। Carbon में सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो one S two, two S two और टू पी टू, लेकिन टू पी को हम कुछ यूँ लिखेंगे टू पी एक्स, टू पी वाई और टू पी जी। अब इसमें इलेक्ट्रॉन की फिलिंग करनी है जो दो यही इलेक्ट्रॉन हैं, क्योंकि दो तो हमने पहले से यहाँ डाल दिए हैं टू एस के अंदर और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गए हैं वन एस के अंदर, चार हो गए, तो पांचवा और ये छठा, ये छः इलेक्ट्रॉन है। तो मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि हमारे पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ये है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ये है, ये डीजनरेट ऑर्बिटल है two P x, two P Y और टू पी जी भी यहाँ मौजूद है लेकिन वो यहाँ पर खाली है। तो आपने कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पर नहीं करनी है, वरना फिर क्या करना पड़ेगा, यहाँ टू एस से एक इलेक्ट्रॉन जंप कर कर वहाँ चला जाएगा टू पी जी में, और चार यहाँ पर क्या हो जाएंगे अनपेड इलेक्ट्रॉन, और फिर कार्बन की वैलेंसी चार। आपने कार्बन की चार नहीं करनी, आपने कार्बन की वैलेंसी इसी तरह जस्टिफाई करनी है जैसे अनहाइब्रिडाइज्ड ये है। तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे कि कार्बन दो वैलेंसी बना सकता है या दो बॉन्ड बना सकता है जिस तरह उसकी कॉन्फ़िगरेशन नज़र आ रही है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप देखो ऑक्सीजन को भी देखो तो ऑक्सीजन के पास कुल एट इलेक्ट्रॉन है। तो हम एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो one s two, two s two, two p x, two p y, two p z. अब हमारे पास क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन इजाफी हैं कार्बन की निस्बत, तो आपने लिखना है एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पी एक्स में, एक इलेक्ट्रॉन पी वाई में, एक इलेक्ट्रॉन पी जी में, तीन और एक मजीद चार, तो चार हो गए टू पी में, टू एस और वन एस में भी दो दो इलेक्ट्रॉन, तो कितने हो गए टोटल एट। अब आप गौर करो यहाँ पर भी आपके पास दो अनपेड इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं। जैसे मिसाल के तौर पर ये आपके पास एक और ये आपके पास दो। तो अकॉर्डिंग टू वीबीटी अगर बात करें तो वीबीटी कहती है कि एक एटम के वो इलेक्ट्रॉन जो अनपेड हों वो दूसरे एटम के अनपेड इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि ये जो हमारे पास, मैं थोड़ा सा ज़रा इसको एहतियात से दिखा रहा हूँ, ये इसके साथ इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा शेयरिंग कर कर, और दूसरा इलेक्ट्रॉन जो यहाँ अनपेयर्ड है वो इसके साथ शेयरिंग करेगा। इस तरह से आपको नज़र आया कि ये एक बॉन्ड बन गया और एक यहाँ पर एक बॉन्ड बन गया। तो कार्बन और ऑक्सीजन के ये जो मैंने आपको दिखाए हैं नंबर वन और नंबर टू, दो बॉन्ड, वो यही हैं। अब आते हैं तीसरे बॉन्ड की तरफ जो ऑक्सीजन और कार्बन के दरमियान है। अब गौर करें तो बेटा वैलेंस शेल के ही इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बनाते हैं, हम हमेशा ये बात कहते हैं। तो ये जी आपके पास वैलेंस शेल है जहाँ पे टू टू लिखा हुआ है, two s, two p x, two p y, two p z, दूसरा शेल ही वैलेंस शेल है for oxygen as well as carbon. तो हम वही इलेक्ट्रॉन ही यहाँ पर कंसीडर कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे एक लाइन लगा दूँ तो शायद आपको समझ में आ जाए कि ये मैंने एक लाइन लगा दी है, ये वन एस है, ये इलेक्ट्रॉन हिस्सा नहीं लेते। अब यहाँ क्या होगा, ऑक्सीजन के पास इधर गौर करें तो ये एक लोन पेयर है और ये डोनेटेबल है, यानी आप ये भी और एक ये भी, ठीक है जी। तो आप बता कहते हो कि ऑक्सीजन के ऊपर ये दो लोन पेयर होते हैं, वो यही हैं जो मैंने आपको हाईलाइट करके दिखाए हैं। तो जो टू पी एक्स है, ये जो दो इलेक्ट्रॉन हैं, ये क्या कर सकते हैं, ये भी बॉन्ड बना सकते हैं। ऑक्सीजन कहेगा कि इन दो इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन तुम रख लो भाई, ठीक है, carbon के पास। तो carbon के पास इलेक्ट्रॉन चला जाएगा। Carbon पर चार्ज क्या आएगा? Carbon पर चार्ज आएगा जी नेगेटिव, और ऑक्सीजन ने चूंकि दे दिया इसलिए इस पर चार्ज क्या आएगा? पॉजिटिव। अब दोनों के पास यहाँ पर, यानी ये जो पोजीशन है यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन रह गया और यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन चला गया। अब ये दोनों इलेक्ट्रॉन भी मिलकर क्या करेंगे? एक और बॉन्ड बनाएंगे। लेकिन चूंकि इस बॉन्ड में जो दोनों इलेक्ट्रॉन मुहैया किए हैं वो ऑक्सीजन ने किए हैं और carbon ने क्या किया है, उसके साथ वसूली की है या कह लें रेसिपिएंट है, इसलिए यहाँ पर एरो ऐसे लगता है। और आपको एक और जो मैंने ग्रीन कलर में दिखाया है that is called coordinate covalent bond, तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड। तो ये थी पूरी स्टोरी जो carbon monoxide के अंदर तीन बॉन्ड्स की है। और जो पॉजिटिव नेगेटिव का बनना है ये आप पहले भी फर्स्ट ईयर में सीख चुके हैं कि कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड में चार्जेस आते हैं, ठीक है, चाहे आप पार्शियल चार्जेस अगर कमज़ोर होते तो पार्शियल कह देते हैं। तो बात ये कि चार्जेस जब आ जाएं तो वो मॉलिक्यूल जिसमें ये चार्जेस होते हैं एज अ होल, तो वो उस मॉलिक्यूल को polar बनाते हैं। और यही हमारे पास क्वेश्चन था कि why carbon monoxide is polar. और दूसरा हिस्सा रह गया carbon dioxide, यानी carbon monoxide तो polar और carbon dioxide के बारे में क्या जी, वो non-polar क्यों है, उसके लिए आप उसका स्ट्रक्चर समझ लें। उसका स्ट्रक्चर बड़ा आसान सा है, वो वही है जो आपको पहले आता है। जैसे carbon की वैलेंसी कितनी थी? चार। यहाँ carbon की वैलेंसी आपको मैंने बताई है कि वो दो कैसे बना सकता है। हमारे बताने से मॉलिक्यूल वैलेंसी नहीं बनाया करते, मॉलिक्यूल को जो वो जिस हालत में होता है समझाने के लिए हम थ्योरी बनाया करते हैं। तो हमारी थ्योरी जो carbon monoxide को समझा रही थी उसमें carbon की वैलेंसी हमने दो कंसीडर की है और उसकी लॉजिक भी दी है। और अब carbon dioxide के अंदर वैलेंसी carbon की चार होती है, तो हम उसकी लॉजिक वही देंगे जो हम फर्स्ट ईयर में सीख चुके हैं कि हाइब्रिडाइजेशन होगी और एस पी थ्री ज्योमेट्री जो बना सकता है वो बनाएगा। बहरहाल यहाँ एस पी थ्री ज्योमेट्री तो नहीं है, लेकिन एस पी थ्री ज्योमेट्री जब आप पढ़ रहे थे, एस पी टू पढ़ रहे थे, एस पी पढ़ रहे थे, तो वहाँ पर आपने ये सीखा था कि carbon की वैलेंसी चार होती है। तो carbon की चार होती है तो उसको देखें ज़रूर से कि carbon की वैलेंसी, ये वाला एरो आपको शायद नज़र नहीं आया था तो मैंने इसको थोड़ा सा बता दिया है कि बस ये दिखाया गया था कि यहाँ से यानी टू पी एक्स से एक इलेक्ट्रॉन चला गया है carbon के टू पी जी में, तो जिससे एक इलेक्ट्रॉन वहाँ पर चला गया और एक यहाँ रह गया, और यही आपस में कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड बनाएंगे। तो नज़र नहीं आया था तो मैंने बता दिया है ताकि आपको परेशानी ना हो। अब चलते हैं नेक्स्ट बात की तरफ, और वो वही है carbon dioxide का मामला, यानी carbon की वैलेंसी चार, वन टू थ्री और ये फोर, और ऑक्सीजन तो बना ही दो सकता है अपने बॉन्ड पेयर के ज़रिए से। तो ये आपके पास carbon dioxide का स्ट्रक्चर है। अब carbon dioxide का स्ट्रक्चर है, बड़ा आसान सा है, ये बात याद रहे कि ऑक्सीजन चूँकि ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है इसलिए इस पर चार्ज पार्शियल नेगेटिव आएगा दोनों तरफ, ठीक है, और दरमियान में क्या आ जाएगा जी, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। अब यहाँ पर एक डायपोल मोमेंट होता है, ये भी आपको फर्स्ट ईयर में सिखाया गया था। तो बहरहाल ये सब कुछ चैप्टर नंबर 6 के मामलात हैं। अगर आपको, अ, ये बॉन्डिंग का समझ नहीं आता कि भाई बॉन्डिंग कैसे होती है, कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है, या फिर क्या कहते हैं valence electron pair repulsion theory क्या है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी, वीबीटी वगैरह, तो चैप्टर 6 को रिवाइज़ कर लें। चैप्टर 6 भी आपको मेरे इस चैनल पर मिल जाएगा, तो आप वहाँ पर जाकर सिर्फ टॉपिक नेम सर्च करें, अगर आपको नहीं समझ में आता, साथ UMAIR KHAN ACADEMY लिखें तो आपको वो आ जाएगा, नज़र आ जाएगा यूट्यूब पर। या फिर क्या कहते हैं आप खुद जाके चैनल लिस्ट के अंदर मुकम्मल प्लेलिस्ट है, क्या कहते हैं सेकंड ईयर की भी फर्स्ट ईयर की भी, तो फर्स्ट ईयर पढ़नी हो तो वहाँ पर आप उस टॉपिक को देख सकते हैं। तो फिलहाल हम आगे चलते हैं। तो ये हमारे पास क्या आ गया, डायपोल मोमेंट। तो ये डायपोल मोमेंट क्या करता है, इसकी डायरेक्शन होती है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, ठीक है जी। तो ये आपके पास मैं दो वेक्टर्स बना रहा हूँ, एक मॉलिक्यूल में आपको सारा बनाना पड़ता है। ये बात बता रहे हैं वेक्टर्स कि अगर आप सिर्फ हाफ हिस्सा सोचें, जैसे मिसाल के तौर पर इतना हिस्सा, तो ये हिस्सा आपके पास polar है और ये हिस्सा भी आपके पास polar है, यानी दोनों साइड्स polar हैं क्योंकि आपको पॉजिटिव नेगेटिव नज़र आ रहा है। लेकिन एज अ होल मॉलिक्यूल को देखा जाता है, तो उसके लिए आप सोच लो कि जो आपने पहला वेक्टर बनाया है या डायरेक्शन दी है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी की दोनों मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन होती है, तो ये उसका एक वेक्टर है और ये आपके पास दूसरा वेक्टर है, यानी नंबर 1 एंड नंबर 2। अब आप एक काम करें, इन वेक्टर को हेड टू टेल रूल के जरिए से ऐड कर लें। ये आपके पास पहला वेक्टर है, ठीक है, नंबर 1, और नंबर 2 वेक्टर की टेल इसके हेड से शुरू होगी। मैं ज़रा इसको आपको अलग कलर में दिखा देता हूँ कि इसके स्टार्टिंग कहाँ से होगी, उसी हेड से, और आगे जाएगी उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में आपको ये एरो दिखाया गया है। तो क्या होगा, रिजल्टेंट पहले वेक्टर का और दूसरे वेक्टर के दरमियान, या आप कह लें कि एक के हेड और लास्ट के टेल के दरमियान का जो फासला आपको नज़र आएगा वो होगा ही नहीं। तो रिजल्टेंट इज ज़ीरो। रिजल्टेंट या डायपोल मोमेंट हम कहते हैं ज़ीरो। तो अगर मॉलिक्यूल का रिजल्टेंट या डायपोल मोमेंट ज़ीरो हो जाए तो वो मॉलिक्यूल non-polar होता है। तो carbon dioxide is non polar. जबकि यहाँ पर आपको carbon monoxide में सिर्फ एक ही बॉन्ड नज़र आएगा, यानी एक ही डायरेक्शन के अंदर वेक्टर नज़र आएगा और वो वेक्टर डायरेक्शन रखता है और वह जितना मैग्नीट्यूड रखता है वो आपको यहाँ पे दिखाई गई है 0.112 डिबाई, डी फॉर डिबाई। और इस तरीके से आप बता सकते हैं कि चूंकि डायपोल मोमेंट की वैल्यू या मैग्नीट्यूड है for the carbon monoxide, so it is polar and carbon dioxide is non polar because there is no dipole moment या there is dipole moment equal to 0। तो ये था जी आपके पास एक क्वेश्चन थे, बहुत सारे मजीद जो, अ, कंसेप्ट्स हैं वो मैंने क्लियर किए हैं। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा।